आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पे, मैं रोहित आप सभी के साथ। और देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। निफ्टी का चार्ट आप देखोगे तो काफ़ी बढ़िया चार्ट आपको देखने को मिलेगा। कल जो हमने आपसे बात की थी उसमें भी अगर आप देखोगे तो बढ़िया पैसा बनते हुए दिखाई दिया। देखिए लॉजिक से अगर आप काम करोगे तो आपको सारी चीज़ें पता चलेगा इस जगह। आज देखिए आप, मैं सबसे पहले आपसे बताना चाहूँगा कि कल हमने आपसे बात की थी कि भाई ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा अड़तीस हज़ार का रजिस्टेंस, ये वाला आपको रजिस्टेंस देखने को मिलेगा। और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो नीचे की साइड आपको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार चार सौ का सपोर्ट, यानी ये आपका सपोर्ट दिखाई दे रहा है। ऊपर वाला अगर आप देखोगे ये रजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। जब भी देखिए रजिस्टेंस होता है और सपोर्ट होता है तो उस पर हम क्या करते हैं, रजिस्टेंस पे हम क्या करते हैं, रजिस्टेंस पे हम बाइंग करते हैं और सपोर्ट पे हम सेलिंग करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सपोर्ट पे देखिए बार बार ये आपका सपोर्ट ले रहा है, यानी देखिए पहली बार भी अगर आपने देखा होगा यहाँ पे अट्ठाईस तारीख को, अट्ठाईस तारीख को भी देखिए आपको सपोर्ट पे बाइंग देखने को मिला था और उनतीस तारीख को भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सपोर्ट पे आपको बाइंग दिखाई दे रहा है, यानी रिस्पेक्ट कर रहा है। देखिए बाजार अपने सपोर्ट की रिस्पेक्ट कर रहा है, यहाँ पे काफ़ी अच्छी रिस्पेक्ट करते हुए दिखाई दिया। और यहाँ पे देखिए यहाँ से अगर आप देखोगे तो बाज़ार में जो आपको तेज़ी देखने को मिली वो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 500 पॉइंटों के आसपास की तेज़ी देखने को मिली, क्योंकि बाज़ार ऊपर की साइड जो गया वो सैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास जाता हुआ दिखाई दिया। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 500 पॉइंटों की आपको पूरी देखिए इस जगह तेज़ी देखने को मिली। कल भी मैंने आपको बोला था कि भाई बाज़ार आपका एक चैनल में काम करते हुए दिखाई दे रहा है, बाज़ार नीचे की साइड आता है फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है। ये एक चैनल देखिए बनाते हुए दिखाई दे रहा है। जब भी एक चैनल होता है तो चैनल में हम नीचे बाइंग करते हैं, ऊपर सेलिंग करते हैं। इस जगह देखिए ऐसे काम करते हुए दिखाई देते हैं। और कल भी मैंने आपसे बोला था कि भाई इस तरीके से आप काम कर सकते हो। यहाँ पे देखिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिली, जिसने अपॉर्चुनिटी का बेनिफिट उठाया उसको प्रॉफिट हुआ। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ पे देखिए मैंने आपको एक पुट बाइंग करने के लिए दिया था। क्या बाइंग करने के लिए दिया था? पुट बाइंग करने के लिए दिया था, जिसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनते हुए दिखाई दिया। देखिए वो मैंने क्यों दिया था उसका लॉजिक आप समझो कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये पूरा देखिए, ये पूरा डेट आपको देखिए यहाँ पे आपको लेवल टू लेवल देखिए मैं बात करना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए इस जगह मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए इस जगह देखिए लिखना चाहूँगा सैंतीस हज़ार सात सौ। कल मैंने इसी के पेड ग्रुप में ज्वाइन होना है तो हमारे साथ नया अकाउंट ओपन कीजिए, Angel Zerodha Upstox L S W I I F L किसी भी एक में अकाउंट ओपन कीजिए।
तो हमारे में बात
और अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। निफ्टी बैंक निफ्टी के यहाँ पे कॉल अपडेट किए जाते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
आपसे।
सैंतीस हज़ार सात सौ के ऊपर देखिए जब बार बार जाने की कोशिश कर रहा था, देखिए इस जगह देखिए बार बार जाने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। और इस जगह अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, सैंतीस हज़ार सात सौ के बार बार नीचे आने की कोशिश कर रहा है। तो इस जगह तो इसकी जो वैल्यू थी वो सपोर्ट की वैल्यू थी और इस जगह जो इसकी वैल्यू थी वो आपकी रजिस्टेंस की वैल्यू थी। अब आप बोलोगे कि भाई यहाँ पे भी आपको सैंतीस हज़ार सात सौ ही दिखाई दे रहा है और यहाँ पे भी आपका सैंतीस हज़ार सात सौ ही दिखाई दे रहा है, दोनों जगह एक ही प्राइस है, फिर इसकी वैल्यू अलग क्यों है? देखिए जब भी अपने प्राइस के ऊपर बाज़ार होता है तो वो अपने सपोर्ट के साथ होता है, और जब भी देखिए अपने अपने वैल्यू के प्राइस के नीचे होता है तो वो रजिस्टेंस के नीचे होता है। इन चीज़ों को आपको समझना होगा। देखिए नीचे की साइड जो मैंने आपको बताया था कि भाई सैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास अगर आपको बाज़ार मिलता है तो बिल्कुल आपको इस जगह सीई बाइंग करना चाहिए। जिन लोगों ने हमारी कल की वीडियो पूरा देखा है वो उस वीडियो को जाके देख लीजिए, वहाँ पे मैंने ये चीज़ बताई है कि नहीं बताई है। देखिए आप चीज़ों को जब तक नहीं समझोगे जब तक आपको बाज़ार समझ में नहीं आएगा। देखिए बाज़ार आपका चाहे आपका देखिए 200 पॉइंट ऊपर ओपन होता हो या आपका बाज़ार 500 पॉइंट आपका नीचे ओपन होता हो, आपको अपने लेवल पता होना चाहिए कि भाई मुझे इस जगह सीई कब बाइंग करना है और मुझे इस जगह पीई कब बाइंग करना है। अगर आपको ये चीज़ें पता है तो आप बाज़ार में पैसा बना सकते हो, ठीक है। इस जगह हमने आपको बताया था और वहाँ से अगर आप देखोगे तो 500 पॉइंट की तेज़ी आपको देखने को मिली। यहाँ पे देखिए दो रीज़न थे आपको बाइंग करने के। एक तो सबसे बड़ा रीज़न है कि यहाँ पे जो गैप आपको दिखाई दे रहा है, देखिए जो पूरा गैप था इस गैप को देखिए बाजार ने फिल किया। इस गैप को अगर आप देखोगे तो कंटिन्यू बाजार ने देखिए फिल किया, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो बाजार ने जो गैप फिल किया है वो आपका बाजार कल फिर से नीचे नहीं आ सकता, बिल्कुल आ सकता है। कल भी बाजार नीचे की साइड आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन अब जो बाजार में रेंज बनते हुए दिखाई दे रही है वो आपकी 100 पॉइंट कम हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पे हमारी जो रेंज पहले थी वो अड़तीस हज़ार की यहाँ पे रेंज हमको देखने को मिलती थी, लेकिन अब हमारी सैंतीस हज़ार नौ सौ की यहाँ पे रेंज बनते हुए दिखाई दे रही है। और नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो नीचे की साइड जो हमारी रेंज है वो सैंतीस हज़ार चार सौ, तो यानी अगर मैं लिखना चाहूँगा इस जगह सैंतीस हज़ार चार सौ से लेके हमारा सैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास की हमको रेंज इस जगह दिखाई दे रही है। अब देखिए अब मैंने आप सभी के सामने पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। इस पर हम देखेंगे लेवल। सबसे पहले देखिए लेवल में आपको दिखाना चाहूँगा इस जगह कि बाज़ार में देखिए हमारा जो अप ऊपर का रजिस्टेंस है और नीचे का सपोर्ट है उसकी बात करते हैं। हमारा जो सपोर्ट दिखाई दे रहा है सैंतीस हज़ार चार सौ, अगर आपको बाज़ार फिर से सैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास मिलता है तो वहाँ पे हम क्या बाइंग कर सकते हैं, वहाँ पे हम सीई बाइंग करते हैं। लेकिन यहाँ पे अब की बार हम क्या करेंगे, हम देखिए यहाँ पे सीधी बाइंग नहीं, यहाँ पे अगर रुकता है ऐसे रुकना चाहिए और फिर उसके बाद एक ब्रेकआउट देना चाहिए, ठीक है। यानी हम सीधे बाइंग नहीं करेंगे इस जगह। दो बार ऐसा हो चुका है, तीसरी बार अगर हम बाइंग करते हैं तो सैंतीस हज़ार चार सौ पर ऐसे रुकना चाहिए और फिर उसके बाद एक तेज़ी दिखाता है तो फिर हम वहाँ पे बाइंग कर सकते हैं, ठीक है। इस जगह फिर हमारे जो टारगेट होंगे वो 500 पॉइंटों के टारगेट होंगे, क्योंकि बाज़ार आपका 500 पॉइंट की रेंज में दिखाई दे रहा है। पहला जो टारगेट होगा वो सैंतीस हज़ार छः सौ का टारगेट होगा। दूसरा टारगेट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे सैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास का आपका दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा। बड़े बड़े मैंने आपको इस जगह टारगेट दिए हैं। अब देखिए पहली बात तो मैंने आपको बता दी कि भाई आपको इस जगह सीई बाइंग कब करना है, लेकिन पीई आपको किस कंडीशन में बाइंग करना है उसको समझिए। जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था और कल भी मैंने आपको समझाया था कि बाज़ार अपने गैप को हाल की हाल फिल करते हुए दिखाई दे रहा है, वो कल के लिए काम नहीं छोड़ रहा है। इस जगह अगर आप देखोगे तो ये गैप आपको हाल की हाल फिल होते हुए दिखाई दे रहा है। तो बाज़ार में कंटिन्यू देखिए जो गैप है वो हाल की हाल फिल होते हुए दिखाई दे रहा है। अब कल के बाज़ार में देखिए कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि अगर बाज़ार ऊपर की साइड ओपन होता है, यानी अगर मैं बात करूँ इस जगह, इस जगह मैं लिखना चाहूँगा, देखिए कहाँ पे लिखूँ मैं, इस जगह लिख देता हूँ, ठीक है। इस जगह मैं लिखना चाहूँगा, अगर मान लीजिए बाज़ार अगर ऊपर की साइड ओपन होता है सैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास ओपन होता है, तो इस जगह हम सीई बाइंग नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, सीई बाइंग नहीं करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए भाई अगर मुझे इस जगह जो चीज़ हमको सौ रुपये में मिल सकती है उसको मैं क्यों चार सौ रुपये में बाइंग करना पसंद करूं, क्यों मैं पाँच सौ रुपये में बाइंग करना पसंद करूं। जब मुझे मिलेगा सौ रुपये में तो मैं बाइंग करूंगा, नहीं मिलेगा तो मेरा क्या ले गया, ठीक है। एक चीज़ आप समझो ना कि अगर आपको सस्ता मिलता है इस जगह तो हम कोशिश करेंगे कि भाई ऊपर के लेवल पे हम इस जगह पीई बाइंग करें। क्या बाइंग करें, पीई बाइंग करें। लेकिन हमारे ऊपर से फिर जो हमारे टारगेट होंगे वो टारगेट की अगर मैं बात करूं तो पहला जो टारगेट हमको देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार सात सौ का हमको पहला टारगेट देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की अगर मैं बात करूं तो सैंतीस हज़ार पाँच सौ का दूसरा टारगेट देखने को मिलेगा। और तीसरे टारगेट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको मैं तीसरा टारगेट बताना चाहूँगा सैंतीस हज़ार चार सौ का तो आपको तीसरा टारगेट देखने को मिलेगा। अब मैंने सैंतीस हज़ार चार सौ तक ही क्यों बोला, मैंने सैंतीस हज़ार चार सौ तक इसलिए बोला है क्योंकि ये हमारा सपोर्ट है। देखिए जितनी भी बात करूँगा लॉजिक के साथ बात करूँगा, ठीक है, उधर इधर उधर की मैं बातें नहीं करना चाहता, ठीक है, इस चीज़ को आप समझो।
चीज़ों को समझ के काम कीजिए। नीचे मैंने आपको बताया तो मैंने आपको सपोर्ट पे बताया, ऊपर मैंने आपको बताया कि मैंने आपको बताया कि भाई इस जगह हमको सस्ता मिल सकता है तो हम सस्ता बाइंग करेंगे। क्यों बाइंग करेंगे, देखें यहाँ पे आप समझो, एक दिन पहले देखें यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सत्रह तारीख को भी ऐसा देखिए एक बाउंस बैक मिला था इसको, और बाउंस बैक मिलने के बाद इसने देखिए उतना ही इसने अपने रिकवर किया था। फिर रिकवर करने के बाद इसमें जो पूरी गिरावट देखने को मिली थी। तो मुझे भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इसने देखिए जब पूरा आपका ये वाला जब पूरा आपका देखिए यहाँ पे आपका जो इस जगह गैप था उस गैप को फिल किया। गैप को फिल करने के बाद मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि इतनी बड़ी तो आपको एक गिरावट देखने को मिल सकती है, जो कि कहीं ना कहीं देखिए मेरे अंदाज से आपको 500 से लेके 700 पॉइंट के आसपास की हो सकती है। ठीक है, ये मेरा सोचना है। अगर आपका व्यू मेरे व्यू से अटैच होता है तो आप उससे साथ काम कर सकते हो। ठीक है, अगर आपका व्यू नहीं होता है तो आप अपने हिसाब से काम कर सकते हो। मेरा काम है आपको बताना, आपको समझाना कि भाई मेरा व्यू कैसा बन रहा है और मैं किस तरीके से काम कर सकता हूँ। ये चीज़ें मैंने आपको बता दी है, क्योंकि देखिए आपको भी पता होगा, अगर आपको देखिए मार्केट में समय हो चुका है तो आपको बिल्कुल पता होगा कि कभी भी अगर बाज़ार नीचे की साइड आता है, जैसे कि पहले मैं आपको तेज़ी का समझा देता हूँ जिससे आपको फिर मंदी का समझ में आए। देखिए जब भी बाज़ार तेज़ी का होता है तो ये अपना ऐसे चलता है, देखिए ये सपोर्ट को लेके चलता है, पहले ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है। यहाँ पे देखिए इसने टॉप बनाया। अब देखिए बाज़ार नीचे जाता है तो ऐसे जाता है, नीचे आया फिर नीचे आया, फिर इस इस पैटर्न में देखिए बाज़ार नीचे की साइड आता है। ठीक है, अगर आपको ये पैटर्न समझ में आए तो मुझे कमेंट में बताएं। देखिए बाज़ार इस पैटर्न में कहीं ना कहीं नीचे की साइड आ सकता है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया अभी कि भाई ऊपर की साइड आपका बाज़ार कहीं ना कहीं देखिए अड़तीस हज़ार से लेके आपका देखिए सैंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास की देखिए ऊपर की साइड रेंज है, और नीचे की साइड अगर मैं बात करूँ तो नीचे की साइड सैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास, यानी अगर मैं बात करूँ तो 500 से 600 पॉइंट की आपको यहाँ पे रेंज दिखाई दे रही है। अगर ये सैंतीस हज़ार चार सौ को भी तोड़ता है, देखिए अब ये उनके लिए जो मार्केट को बिल्कुल पकड़ के काम करते हैं, अगर ये सैंतीस हज़ार चार सौ को भी तोड़ता है, यानी इस वाले लेवल को भी तोड़ता है, तो फिर हम नीचे की साइड भी पीई में काम करेंगे। अभी मैंने आपको क्या बोला, हम ऊपर के साइड ही पीई में काम करेंगे, लेकिन ये अपने सपोर्ट को तोड़ देता है तो फिर हम नीचे की साइड भी पीई बाइंग करेंगे, जो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा। ठीक है, क्योंकि उसको मार्केट को देखना पड़ेगा, इसलिए मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे उसको अपडेट कर दूंगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, बाकी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।